जोहार नमस्कार, आप देख रहे हैं drishti now और मैं विजय दत्त पिंटू। अभी अभी एक ताजा अपडेट निकल के आ रही है, एक बड़ी खबर निकल के आ रही है Jharkhand staff selection commission JSSC के तरफ से, और वो खबर जो है वो कुछ इस प्रकार से है कि JSSC ने अपने पिछले चली आ रही प्रक्रिया में 12 नियुक्तियों के प्रक्रिया को रद्द कर दिया है। ये वही नियुक्तियों की प्रक्रिया है जिसे हाईकोर्ट के एक आदेश में जब उस पर फैसला आया था तो उस समय उसे स्थगित कर दिया गया था, और आज उसी माननीय उच्च न्यायालय के आदेश के आलोक में उन सारी परीक्षाओं को रद्द कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए दर्शकों में बताना चाहूंगा कि वो कौन से परीक्षाएं थी, तो वो परीक्षाएं रही हैं jharkhand डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021, उसी के साथ साथ jharkhand प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा, jharkhand सचिवालय आशुलिपिक प्रतियोगिता परीक्षा, jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा JSSC CGL, जो कि एक लंबे समय से प्रक्रिया में चली आ रही है, jharkhand उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा, jharkhand औद्योगिक प्रशिक्षण सेवा विभिन्न व्यवसायों में प्रशिक्षण अधिकारी ITI instructor की प्रतियोगिता परीक्षा, jharkhand इंटरमीडिएट स्तर के संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, jharkhand नगर पालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, jharkhand तकनीकी और विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, jharkhand मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा जो कि बहुत ज्यादा चर्चा में है, और साथ ही साथ jharkhand डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा। ये सारी परीक्षा जो है वो माननीय उच्च न्यायालय के आदेश के आलोक में रद्द कर दी गई है। और वो आदेश भी आप लोगों को संज्ञान में होगा दर्शकों कि अभी छह महीने पहले ही रमेश कुमार एवं अन्य बनाम jharkhand सरकार बनाम अन्य माननीय उच्च न्यायालय का एक आदेश आया था 16 दिसंबर 2022 को, जिसमें कि माननीय उच्च न्यायालय ने jharkhand सरकार को निर्देशित किया था कि यहाँ पर स्पष्ट नियोजन नीति नहीं होने और जो नियोजन नीति चली आ रही थी उसको खारिज होने के बाद यहाँ पर जो नियुक्ति की प्रक्रियाएं हैं उसे रोकने का आदेश दिया था, और उसी के आलोक में सारी की सारी ये परीक्षा उस समय स्थगित कर दी गई थी। और आज उसी आदेश के आलोक में सारी प्रतियोगिता परीक्षाओं को रद्द कर दिया है। jharkhand के सारे के सारे परीक्षा की तैयारी कर रही छात्रों के लिए ये बहुत बड़ा झटका है। इससे छात्रों में एक भविष्य के प्रति असमंजस और संशय का माहौल बन गया है।
छात्र जो कि लगातार यहाँ पर आंदोलनरत है, बहुत सारे आंदोलन में हम लोगों ने देखा कि छात्र ही सबसे ज्यादा शामिल है, चाहे वो यहाँ की स्थानीय नीति का आंदोलन हो या फिर नियोजन नीति का आंदोलन हो, हर आंदोलन में छात्र बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। और इसका एकमात्र कारण है कि यहाँ पर नियुक्तियां बहुत सालों से ढंग से नहीं हो सकी है और उस नियुक्तियों की आस में युवा लगातार आंदोलन कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं कि सरकार एक ऐसी नीति बनाए, एक ऐसी नियोजन नीति बनाए कि यहाँ के जो युवा हैं जिन्हें लंबे समय से नौकरी नहीं मिल सकी, वो लगातार साल दर साल पढ़ाई तैयारी में लगे हुए हैं एक उम्मीद में कि उन्हें एक दिन एक अच्छी नौकरी मिलेगी, रोजी रोटी का सहारा मिलेगा, उनको जीविकोपार्जन का एक सम्मानजनक समाधान मिलेगा। मगर हर बार राजनीति का शिकार हो जाता रहा है झारखंड। जितनी भी परीक्षाएं हुई, सबसे जो यहाँ पर अफसोसजनक बात है वो कुछ इस प्रकार से है कि जितनी भी नियुक्ति की प्रक्रियाएं हुई हैं वो सारे विवादों में रही हैं। बात अधिकारी बनाने वाले JPSC परीक्षा की हो या कर्मचारी बनाने वाले JSSC की परीक्षा की हो, सारी की सारी नियुक्ति की प्रक्रिया विवाद में रही है। ऐसा कोई भी परीक्षा यहाँ नहीं हुआ जिस पर कि आगे जाकर के न्यायालय में याचिका नहीं गई हो, जिसके <clears throat> भ्रष्टाचार के विरोध में नहीं गई हो। अगर मनोवैज्ञानिक स्तर पर बात करूं दर्शकों, तो इससे छात्रों में बहुत ज्यादा निराशा का मनोभाव बनता है। छात्र इसी कारणों से निराशा में चले जाते हैं। कुछ अगर मैं कहूं कि गंभीर हो गई बात बहुत, तो दूसरे तरीके से लेते हैं कि बहुत सारे युवा होते हैं जो कि शादी अपनी टालते रहते हैं कि आने वाले समय में मैं अमुक परीक्षा में पास हो जाऊंगा, मैं अमुक परीक्षा की तैयारी कर रहा हूं, मेरी तैयारी बहुत अच्छी है, मैं पास हो जाऊंगा, बस परीक्षा तो हो। और इस प्रकार से समय बीतता जाता है। फॉर्म भरते हैं, जैसे कि JSSC जो कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल एग्जाम है उसमें कि कई सारे ऐसे भी युवा हैं जिन्होंने कि पीटी की परीक्षा पास कर ली थी, बाद में परिणाम रद्द हो गया, उसके बाद फिर से फॉर्म भराया जाता है, फिर कुछ विवाद हो जाते हैं, उसके बाद वो फिर आवेदन रद्द हो जाता है, उसके बाद फिर से आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। उसके बाद उसमें होता है कि जिसने पिछली बार पास किया था, जो पिछली बार फॉर्म भरे थे, उनको फी नहीं लगेगा। फी तो नहीं लगेगा, मगर समय की कीमत, समय की भी एक कीमत होती है और उस समय की कीमत को शायद झारखंड में कोई नहीं समझ रहा। जो युवा आज से पंद्रह साल पहले तैयारी कर रहे थे, वो लगातार इस संघर्ष को झेलते झेलते कहीं ना कहीं निराशा और डिप्रेशन के मनोभाव में चले गए हैं। उनकी सुध कौन लेगा? क्या सरकार, क्या प्रशासन, क्या हाईकोर्ट? हर जगह से अगर उन्हें कुछ हासिल होता है तो उनकी उम्मीदों पर निराशा हासिल होता है। हमारे साथ भी एक यहाँ पर हमारे कार्यालय में आज एक इत्तेफाक से युवा उपस्थित हैं जो लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं। अभी अभी जब ये अपडेट निकल करके आई है तो आइए हम सीधे उनके पास जाते हैं और उनसे बात करते हैं कि किस प्रकार से उनमें निराशा का भाव आया है।
आज हमारे कार्यालय में साकेत सिन्हा है जो कि लंबे समय से तैयारी करते आ रहे हैं प्रतियोगिता परीक्षाओं की, और आज ये अपडेट निकल कर आया है कि सारी की सारी प्रतियोगिता परीक्षाएं जो हैं रद्द कर दी गई हैं। तो आइए सीधे इनसे जानते हैं कि क्या कुछ कहना है इनका इस पर। साकेत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या कहेंगे, परीक्षाएं तो रद्द हो गई।
जी धन्यवाद। बहुत निराशा हो रही है ये अपडेट सुनकर। पता नहीं अब लोगों छात्रों का क्या भविष्य होगा ये jharkhand में।
आ, अभी परीक्षा रद्द होने के बाद आप क्या करेंगे?
बहुत पहले तो डिप्रेशन में <laughs> पता नहीं अजीब लग रहा है।
कितने सालों से परीक्षा की तैयारियां कर रहे थे?
2016 में मैंने ये सीजीएल का एग्ज़ाम दिया था तो पीटी पास किया था। तो मेंस के दो दिन पहले पता चलता है कि उसे रद्द कर दिया गया है। उसके बाद से लगातार तैयारी ही करता आ रहा हूँ। और अब दो साल से तो टीचर के लिए भी थोड़ा प्रयास कर रहा था तो जब से जेएमएम आई है तो कुछ तो उम्मीद थी, पर वो भी अभी तक उम्मीद ही बना हुआ है।
जेएमएम की सरकार आई तो शिक्षा मंत्री लगातार साठ हजार नियुक्तियां करेंगे, साल नियुक्तियों का वर्ष होगा, ये घोषणा चल रही है दो सालों से, तो क्या कुछ हासिल होता हुआ दिख रहा है आपको?
कुछ नहीं, अभी तो बस निराशा ही है, इससे कुछ उम्मीद ही नहीं लग रहा है। अब पता नहीं आगे क्या होगा छात्रों का, ऐसे ही ज़िंदगी <laughs> गुजर जाएगी, पता नहीं क्या चल।
तो समझ सकते हैं दर्शकों की किस प्रकार निराशा का भाव है। इन्हें लगातार जो अनिश्चितता की स्थिति है उसकी वजह से लग रहा है कि क्या पता शायद जिंदगी ऐसे निकल जाएगी। साकेत जी, अगर आपको मुख्यमंत्री सीधे सुन रहे हो दृष्टि नाव के माध्यम से, तो क्या कुछ गुहार लगाना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
मुख्यमंत्री जी से तो गुहार ही लगा रहे हैं, कब से छात्र आंदोलन पे भी है, गुहार ही लगा रहे हैं, पर पता नहीं ये jharkhand में ही ऐसा क्यों होता है कि एक नियोजन नीति बनती है फिर से उसे रद्द किया जाता है। ऐसा नियोजन नीति बनता ही क्यों है, ये समझ ही नहीं आ रहा है। अब मुख्यमंत्री से बस यही है कि अब ऐसा नियोजन नीति लाइए जिससे हम छात्रों का भविष्य संवर सके।
तो छात्र गुहार लगा रहे हैं कि ऐसी नियोजन नीति बने जिससे कि छात्रों का भविष्य संवर सके। इसी बात की चिंता कई राजनेताओं ने भी की है कि यहाँ पर जो स्थानीय नीति और नियोजन नीति का मामला लंबे समय से मामला और मुद्दा बन के अटक गया है, इस कारण से यहाँ के युवाओं का भविष्य भी अधर में लटक गया है। उम्मीद है कि jharkhand सरकार छात्रों के इस सबसे बड़े मुद्दे पर संज्ञान लेगी और कुछ ऐसा सटीक समाधान निकालेगी जिससे कि यहाँ के युवाओं का भविष्य संवर सके, युवाओं को नौकरी मिल सके और जिंदगी सम्मान से जीने का एक सहारा मिल सके। कैमरा के पीछे से मेरा सहयोग कर रहे नहीं।